ऐसी भयंकर गर्मी में अगर आप कूलर खरीदने का प्लान कर रहे हैं तो आपके लिए ये जानना बेहद जरूरी है कि आपके लिए प्लास्टिक कूलर सही रहेगा या मेटल वाला। दोनों में ठंडी हवा कौन ज्यादा देता है? दरअसल हमारे दिमाग में ये बात आती है कि प्लास्टिक वाला कूलर ज्यादा ठंडा देता है या मेटल वाला कूलर ज्यादा ठंडा हवा देता है। इन दोनों कूलर की कीमतों में।
कीमतों में काफी बदलाव देखने को मिलता है। आइए बताते हैं, हैं कौन सा कूलर लिया जाए जिससे कि ज्यादा और तेजी से ठंडी हवा मिले। प्लास्टिक कूलर की खासियत, सबसे पहले हम आपको प्लास्टिक कूलर की बात करते हैं। Plastic air cooler, plastic air cooler काफी हल्के होते हैं। इन कूलर को एक जगह से दूसरी जगह आसानी से ले जाया जा सकता है। इसे आप ऑफिस, घर में इस्तेमाल कर सकते हैं। प्लास्टिक बॉडी होने की वजह से इसमें करंट लगने का खतरा काफी कम होता है। ये मेटल एयर कूलर के मुकाबले ज्यादा किफायती होते हैं। प्लास्टिक वाले कूलर आपको मार्केट में कई साइज और डिजाइन में मिल जाते हैं। अगर आपके घर में नन्हे मुन्ने बच्चे हैं तो आप प्लास्टिक कूलर को अपने घर में लगा सकते हैं, क्योंकि प्लास्टिक बॉडी होने की वजह से ये सुरक्षित रहते हैं। मेटल एयर कूलर की खासियत, अगर आपका कमरा बड़ा है और ज्यादा कूलिंग चाहते हैं तो आपके लिए metal air cooler best option है। ये प्लास्टिक कूलर के मुकाबले थोड़े महंगे होते हैं। Metal cooler, metal air cooler में पावरफुल मोटर लगा होता है। इसकी वजह से मेटल वाला कूलर ज्यादा हवा फेंकता है, क्योंकि प्लास्टिक बॉडी होने की वजह से ये सुरक्षित रहते हैं। मेटल एयर कूलर की खासियत, अगर आपका कमरा बड़ा है और ज्यादा कूलिंग चाहते हैं तो आपके लिए metal air cooler best option है। ये प्लास्टिक कूलर के मुकाबले थोड़े महंगे होते हैं। Metal cooler, metal air cooler में पावरफुल मोटर लगा होता है। इसकी वजह से मेटल वाला कूलर ज्यादा हवा फेंकता है। प्लास्टिक वाले कूलर के मुताबिक आप मेटल यानी टीन वाले कूलर को ज्यादा दिन तक चला सकते हैं। दिक्कत यह है कि मेटल कूलर को आसानी से कहीं भी लेकर नहीं जाया जा सकता है। इन कूलर में आपको व्हील देखने को नहीं मिलता है।